This video is sponsored by Neeraj Publication. IGNOU exam की तैयारी कम टाइम पे करने के लिए आप लोग नीरज पब्लिकेशन का गाइड बुक परचेज कर सकते हो। IGNOU स्टूडेंट के लिए यहाँ पे एक स्पेशल ऑफर दिया जा रहा है जिसमें IGNOU का गाइड बुक परचेज करने पे आपको फ्लैट 50% का डिस्काउंट दिया जाएगा। साथ ही साथ पेमेंट पेज पे अगर आप लोग एक स्पेशल प्रोमो कोड यूज करते हो AH2022 तो आपको अलग से एक्स्ट्रा डिस्काउंट दिया जाएगा। उसके लिए आपको नीरज पब्लिकेशन का official website neerajbooks.com से ऑर्डर करना होगा। लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो आप लोग इस ऑफर का जरूर फायदा उठा सकते हैं। Hello everyone, welcome to my YouTube channel AH Helpline. कैसे हैं आप लोग? सो, IGNOU ने दिसंबर 2023 टर्म एग्जाम के लिए Date Sheet रिलीज कर दिया है। जी हाँ, ये देख के आप लोग को काफी शॉकिंग लग रहा होगा क्योंकि शायद ही आ, कोई स्टूडेंट होगा जो दिसंबर 2023 टर्म एग्जाम का Date Sheet आने का उम्मीद इतना जल्दी कर रहा होगा, क्योंकि नॉर्मली IGNOU जब भी एग्जाम स्टार्ट होने वाला रहता है उसके एक दो महीना पहले Date Sheet रिलीज करता है, लेकिन एग्जाम स्टार्ट होने के पांच महीना पहले IGNOU ने दिसंबर 2023 टर्म एग्जाम का Date Sheet रिलीज कर दिया। खैर, Date Sheet रिलीज किया गया तो इसके बारे में तो आप लोग को जानकारी देना ही है, तो इस वीडियो में हम लोग इसी के बारे में डिटेल में बात करेंगे। आप लोग वीडियो को ध्यान से और कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा। ah helpline चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं, IGNOU के स्टूडेंट हो तो हर एक एक ट्रस्टेड एंड ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। ये है टेंटेटिव Date Sheet दिसंबर 2023 टर्म एग्जाम के लिए जो आप लोग के स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। पीडीएफ फाइल Telegram चैनल पे अपलोड कर दिया गया है, वहां से भी आप लोग इस Date Sheet को डाउनलोड कर सकते हैं। ना Date Sheet का मतलब क्या हुआ, जितने भी न्यू स्टूडेंट है वो ये जान लें, Date Sheet में आप लोग का एग्जाम का शेड्यूल दिया हुआ रहता है कि कौन से डेट पे आपका एग्जाम होने वाला है, कौन से पेपर का कौन से डेट पे एग्जाम होगा, कौन से टाइमिंग पे होगा, वो सारा चीज Date Sheet पे मेंशन किया हुआ रहता है। IGNOU हमेशा Date Sheet पहले इसलिए रिलीज कर देता है ताकि आप लोग पहले से ही एग्जाम का प्लानिंग कर सको, शेड्यूल बना सको, क्योंकि IGNOU में ज़्यादातर स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो पढ़ाई भी कर रहे होते हैं, काम भी कर रहे होते हैं। डिफेंस के बहुत सारे स्टूडेंट पढ़ाई करते हैं, उनके लिए छुट्टी का मसला होता है, इसलिए पहले ही Date Sheet रिलीज कर दिया जाता है ताकि आप लोग अपना एग्जाम का डेट को नोट डाउन कर लो और उसी हिसाब से अपना छुट्टी या फिर शेड्यूल प्लान कर सको और एग्जाम दे पाओ। तो Date Sheet में आप लोग के एग्जाम के डेट लिखे हुए रहते हैं। इस बार दिसंबर 2023 टर्म एग्जाम 1 दिसंबर से ही स्टार्ट कर दिया जा रहा है एंड 5 जनवरी तक एग्जाम चलेंगे। कोविड में एग्जाम बहुत डिले हो रहा था, दिसंबर का एग्जाम मार्च में, कभी फरवरी में, इस तरीके से कंडक्ट करवाया जा रहा था, लेकिन अब शेड्यूल पे सारा चीज हो रहा है एंड नॉर्मली जिस तरीके से IGNOU का एग्जाम हमेशा से होते आ रहा है, जून का एग्जाम जून में और दिसंबर का एग्जाम दिसंबर में, तो इस बार भी तय शेड्यूल पे एग्जाम स्टार्ट हो रहा है। हाँ, खत्म होने में थोड़ा सा देरी हो रहा है, नॉर्मली थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक खत्म हो जाता है एग्जाम, लेकिन पाँच जनवरी तक इस बार एग्जाम कंडक्ट करवाए जाएंगे। यहाँ पे आपके सब्जेक्ट कोड लिखे हुए हैं, कौन सा पेपर कौन से डेट पे होने वाला है। इधर में मॉर्निंग सेशन और इधर में इवनिंग सेशन। मॉर्निंग सेशन का टाइमिंग रहता है 10 से 1 और इवनिंग सेशन का रहता है 2 से 5, लेकिन एग्जैक्ट टाइमिंग आपका क्वेश्चन पेपर पे ही लिखा हुआ रहेगा। लेकिन ये Date Sheet जो है वो टेंटेटिव Date Sheet है, फाइनल Date Sheet नहीं है। Final Date Sheet exam start होने के 15 दिन पहले ही रिलीज किया जाता है। टेंटेटिव Date Sheet मतलब इस Date Sheet में चेंजेस होने की संभावना है। लेकिन नॉर्मली मैं आप लोगों को बता दूं कि जितने भी मास्टर डिग्री के स्टूडेंट है, चाहे वो मास्टर ऑफ इंग्लिश हो, मास्टर ऑफ पॉलिटिकल साइंस हो, मास्टर ऑफ सोशियोलॉजी हो, इसके चेंजेस नहीं होते। मास्टर ई के जितने भी प्रोग्राम है ना, एमए के प्रोग्राम जितने भी है उसके शेड्यूल में चेंजेस नहीं होते। तो मास्टर ई के जितने भी स्टूडेंट हैं वो जो शेड्यूल को नोट डाउन कर लेंगे उसमें बहुत ज़्यादा फेरबदल की उम्मीद नहीं है और ना के बराबर है। नॉर्मली जो चेंजेस होता है वो B L I S programme में होता है, C B C S programme में होता है, B A G, BCom G, B S C G, इसमें शेड्यूल में चेंजेस होते हैं। एंड जब चेंजेस होता है तो फिर एक new tentative date sheet release होता है एंड उसमें जो चेंजेस होता है उसको सुधार के फिर अपडेट किया जाता है। तो वो जब भी अगर होगा तो मैं आप लोग को बताऊंगा। अभी के लिए फिलहाल आप लोग एग्जाम का शेड्यूल नोट डाउन कर सकते हैं और उसके हिसाब से ही अपना शेड्यूल बना सकते हैं। अब इतने सारे सब्जेक्ट कोड दिए गए हैं तो इसमें से आप लोग को सर्च कैसे करना है, तो बस आपको कंट्रोल एफ पुट करना है। जो भी आपका सब्जेक्ट कोड होगा वो सब्जेक्ट कोड पुट करोगे तो आपको पता चल जाएगा। जैसे मान लो अगर किसी का मास्टर ऑफ इंग्लिश पेपर है तो एमईजी टाइप करेगा, एमईजी के बाद से जो भी उनका कोड होगा एमईजी जीरो एट, तो यहाँ पे देखो एमईजी जीरो एट बीस दिसंबर को है आफ्टरनून सेशन में, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको अपना सब्जेक्ट कोड यहाँ पे टाइप करना है, आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पे आ, कौन सा डेट पे आपका एग्जाम होने वाला है। जो भी सब्जेक्ट कोड टाइप करोगे वो यहाँ पे हाईलाइटेड होता हुआ नजर आ जाएगा। तो आप लोग उसी हिसाब से यहाँ पे चेक कर लेना कि कौन सी डेट पे आपका एग्जाम होने वाला है, ठीक है। B V I one eighty one तीस दिसंबर को एग्जाम होने वाला है आफ्टरनून सेशन में, ठीक है। तो इस तरीके से पता चल जाएगा आप लोग को। Now date sheet में कुछ इंपॉर्टेंट चीजें लिखी हुई है वो भी आप लोग देख लो। सबसे पहले बता दिया गया कि ये टेंटेटिव Date Sheet है एंड दिसंबर दो हज़ार तेईस टर्म एग्जाम के लिए exam form will be open in due course, ये जस्ट लिखा हुआ है, लेकिन एग्जाम फॉर्म वही सितंबर अक्टूबर के टाइम पे ही रिलीज किया जाएगा, वो मैं आप लोग को चैनल पे बता दूंगा। एग्जाम फॉर्म कैसे फिलअप करना है वो भी आप लोग को पता चल जाएगा ना। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं, जैसे कि इसमें बताया गया है कि अगर आपको Date Sheet में कोई भी डिस्क्रिपेंसी नज़र आ रहा है, यानी कि कोई भी सब्जेक्ट कोड यहाँ पे मेंशन नहीं है जो कि होना चाहिए, जो आपका सब्जेक्ट कोड है, तो आप लोग यहाँ पे मेल कर सकते हैं। मेल आईडी दे दिया गया है date sheet at the rate IGNOU dot A C dot in and timing बता दिया गया है कि इकतीस अगस्त से पहले आपको ये अगर कोई भी डिस्क्रिपेंसी है तो भेजना है। हालांकि मैंने भी चेक किया, बहुत सारे सब्जेक्ट कोड इसमें नहीं दिए गए हैं, जो कि कुछ दिनों में उसको ठीक करके फिर से न्यू Date Sheet को अपडेट कर दिया जाएगा ना। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज ये भी है जो कि हर बार आप लोग को बताया जाता है कि जितने भी ग्रुप के पेपर हैं वो सभी एक ही दिन एक ही टाइम पे पढ़ते हैं। तो ग्रुप के जितने भी पेपर हैं उसमें अगर आपका दो पेपर है तो वो एक ही दिन एक ही टाइम पे होगा एंड उसमें से एक पेपर अभी देना होगा, एक पेपर सिक्स मंथ बाद देना होगा एंड इसमें कोई भी चेंजेस नहीं होता है। तो इसलिए यहाँ पे बोल दिया गया है कि आपको कोई भी डिस्क्रिपेंसी दिखे तो आप बताना, लेकिन अपार्ट फ्रॉम थ्री सिक्स सेवन point, ठीक है, तीन नंबर पॉइंट, सिक्स नंबर पॉइंट और सेवन नंबर पॉइंट, क्योंकि इसी में ग्रुप के चीजें मेंशन हुई है और ये हमेशा से IGNOU के स्टूडेंट को प्रॉब्लम होता है, लेकिन इसमें कुछ किया नहीं जा सकता। ग्रुप के पेपर एक ही दिन एक ही टाइम पे ही होते हैं। अगर वो दो पेपर आपका एक ही दिन एक ही टाइम पे हो रहा है तो आपको एक पेपर अभी देना होगा, एक पेपर सिक्स मंथ बाद देना होगा अगर आपका क्लास होता है तो अगर सेम ईयर का दो पेपर क्लास होता है तब IGNOU उसके लिए इंतजाम करता है और उसका डेट को शिफ्ट किया जाता है। ओके, ये समझ में आ गया। उसके बाद से चार नंबर पॉइंट में आप लोग को बताया गया कि कौन कौन सा पेपर ऑब्जेक्टिव फॉर्मेट में होगा, इसमें कोई भी चेंजेस नहीं है। B S H F one zero one, F S T zero one आपका ऑब्जेक्टिव टाइप में हर साल होता है एंड ओ एम आर सीट पे कंडक्ट करवाया जाता है। इस बार भी वही होगा। B L I S, sorry, C L I S का B L I zero one one, zero one two, zero one three, zero one four ये ऑब्जेक्टिव फॉर्मेट में होगा। P C U zero one, B V I one eighty one ये सभी ऑब्जेक्टिव टाइप में होंगे और ओ एम आर सीट पे कंडक्ट करवाए जाएंगे। प्रीवियस सेशन से B N S zero four one और जीरो फोर टू को हटा दिया गया था। अ, ये पहले अ, दो साल तक ओ एम आर सीट पे कंडक्ट करवाया गया था ऑब्जेक्टिव फॉर्मेट में, लेकिन अब इसको हटा दिया गया। B N S zero four one, zero four two descriptive type में ही कंडक्ट करवाया जाएगा। उसके बाद से यहाँ पे ग्रुप के पेपर दिए गए हैं, साथ ही साथ C B C S programme के भी ग्रुप के पेपर दिए गए हैं। ये सभी पेपर का एक ही दिन एक ही टाइम पे एग्जाम होता है, तो इसमें अगर क्लास होगा तो आपको एक पेपर अभी और एक पेपर नेक्स्ट सेशन में देना पड़ेगा। उसके बाद से सभी सब्जेक्ट को कोड दिए गए हैं, जो मैंने आप लोग को बता दिया कि किस तरीके से आपको सर्च करना है। Now group के जितने भी स्टूडेंट हैं उनको थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है सर्च करने में, क्योंकि पहले यहाँ पे ग्रुप के जितने भी पेपर थे ना उनका डेट दे दिया हुआ रहता था, लेकिन इस बार ग्रुप का डेट इस तरीके से नहीं दिया गया है, आपको यहाँ पे सर्च करना पड़ेगा। जैसे ग्रुप के जितने भी पेपर है ना, यहाँ पे group one, group two, group three, group four, group five, group six, ये जितने भी पेपर हैं उसका एग्जाम का डेट कैसे पता करोगे, तो आपको यहाँ पे जैसे सब्जेक्ट कोड सर्च करते थे ना, उसी तरीके से आपको जो सर्च करना होगा वो करना होगा ग्रुप। ठीक है, ग्रुप सर्च करोगे तो यहाँ पे ग्रुप के जितने भी पेपर हैं वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो ग्रुप मान लो ग्रुप वन का पेपर अगर हम सर्च करें तो ग्रुप वन का एग्जाम होने वाला है आ, हाँ दो जनवरी को आफ्टरनून सेशन में। उसी तरीके से ग्रुप टू अगर सर्च करोगे तो पता चल जाएगा कि ग्रुप टू का एग्जाम होने वाला है आपको उन्नीस दिसंबर को आफ्टरनून सेशन में। ठीक है, तो इस तरीके से आपको ग्रुप का पेपर को सर्च करना पड़ेगा। लास्टली में आप लोग को बताया गया है एम आई एल के बारे में। एम आई एल मतलब होता है मॉडर्न इंडियन लैंग्वेज, लेकिन इन सभी का सब्जेक्ट कोड के साथ आप लोग को बता दिया गया कि कौन से डेट पे एग्जाम होने वाला है। ठीक है, जिसमें आप लोग को बता दे रहा हूँ कि यहाँ पे एम आई एल लिखा हुआ है तो आप लोग कंफ्यूज ना हो। यहाँ पे जितने भी लैंग्वेज ग्रुप के पेपर है ना उसका कोड दिया गया है, लेकिन इसका एग्जाम कौन से डेट पे है इसका कोड वाइज आप लोग को बता दिया गया। जैसे मान लो अगर किसी का उर्दू का पेपर है एफ यू डी इस तरीके से टाइप करेगा तो पता चल जाएगा कि चौदह दिसंबर को उसका एफ यू डी का एग्जाम है। उसी तरीके से बाकी अदर भी जितने भी मॉडर्न इंडियन लैंग्वेज के पेपर हैं वो सभी का कोड यहाँ पे डेट शीट में ही मेंशन किया गया, तो वो आप लोग देख सकते हैं। लास्ट में आपको बताया गया है कि P G D L N, B L I S, M L I S इनके जो प्रैक्टिकल के एग्जाम होंगे वो सभी रीजनल सेंटर डिसाइड करेंगे कि कौन से डेट पे एग्जाम होने वाला है। उसके लिए आपको रीजनल सेंटर से कॉन्टैक्ट करना होगा, लेकिन कॉन्टैक्ट करने की जरूरत नहीं है, उनके ऑफिशियल वेबसाइट पे अपडेट होते रहता है और मैं आप लोग को चैनल पे बताते रहता हूँ। बस आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ना, सभी इन्फॉर्मेशन आप लोग को टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। सो आप लोग को डेट शीट के रिगार्डिंग सभी इन्फॉर्मेशन मिल गई। मोटा मोटा बात यही है कि आप लोग का दिसंबर दो हज़ार तेईस टर्म एग्जाम एक दिसंबर से स्टार्ट होगा, पाँच जनवरी तक एग्जाम चलेगा। अगर आपका कोई भी सब्जेक्ट को डेट शीट में मेंशन नहीं है या कोई भी डिस्क्रिपेंसी है, कोई एरर है, तो आप लोग मेल कर सकते हो date sheet at the rate IGNOU dot A C dot in पे।
31 अगस्त से पहले। इसके अलावा बाकी जितने भी इन्फॉर्मेशन है वो सभी मैंने इस वीडियो में कवर कर लिया। नहीं समझ में आया तो वीडियो को रिवाइंड करके देख लेना या फिर नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। सो ये सब था इस वीडियो में। IGNOU की तरफ से दिसंबर 2023 टर्म एग्जाम के लिए Date Sheet रिलीज कर दिया गया है, उसके बारे में मैं आप लोग को डिटेल इन्फॉर्मेशन दे रहा था। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि उनको भी ये डिटेल इन्फॉर्मेशन मिल पाए। Date Sheet के रिगार्डिंग किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। और अगर आप ah helpline चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो मेक श्योर आप लोग पहली फुर्सत में चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। So thank you so much for watching this video. Have an awesome day. Thank you so much.